सुप्रभात बच्चों, Hindi कक्षा में आप सभी का स्वागत है। हम पढ़ रहे थे पाठ दो, वर्णमाला। वर्णमाला में हम वर्णों के भेद पढ़ रहे थे। वर्णों के दो भेद होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर हम पढ़ चुके हैं, आज हम पढ़ेंगे व्यंजन। व्यंजन के बारे में आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि व्यंजन की परिभाषा। जिन वर्णों का उच्चारण स्वरों की सहायता के बिना नहीं हो सकता, वे व्यंजन कहलाते हैं। व्यंजन क्या होते हैं? कि जिन वर्णों की का उच्चारण यानी बोलते समय किसकी सहायता ली जाती है? स्वर की सहायता ली जाती है। यानी कि व्यंजन स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं, इसलिए इन्हें व्यंजन कहते हैं। यानी व्यंजन कौन से होते हैं? जिनमें स्वर का प्रयोग हुआ हो। जैसे क, क में किसकी ध्वनि आ रही है? ए की। ए क्या है हमारा? स्वर। तो व्यंजन वे शब्द वर्ण होते हैं जिनमें स्वरों की सहायता ली जाती है। सभी व्यंजनों में एस का स्वर मिला हुआ होता है, यानी जो भी व्यंजन हम बोलते हैं उनमें ए की ध्वनि अवश्य आती है। इनकी संख्या तैंतीस होती है। व्यंजन संख्या में तैंतीस होते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं क वर्ग। क वर्ग में आता है क, ख, ग, घ, ड़। क वर्ग के बाद आता है च वर्ग। च वर्ग में च, छ, ज, झ, य। इसके बाद आता है ट वर्ग। ट, ठ, ड, ढ, ण। इसके बाद आता है त वर्ग। त, थ, द, ध, न। त वर्ग के बाद आता है प वर्ग। प, फ, ब, भ, म। इसके बाद य, र, ल, व। इसके बाद श, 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 ह। इसके बाद क्ष, त्र, ज्ञ, श्र।
क्ष, त्र, ज्ञ, श्र, ये होते हैं संयुक्त व्यंजन। क्या होते हैं? संयुक्त व्यंजन। अब हम देखते हैं कि संयुक्त व्यंजन क्या होते हैं। संयुक्त व्यंजन दो व्यंजनों से मिलकर बनते हैं। संयुक्त व्यंजन दो व्यंजनों से मिलकर बनते हैं। इनकी संख्या चार होती है। क्ष, त्र, ज्ञ, श्र, यानी संख्या में चार होते हैं। इन चारों को संयुक्त व्यंजन कहा जाता है। अब हम देखते हैं ड़ और ढ। ड़ और ढ। ड़ और ढ क्या होते हैं? अतिरिक्त व्यंजन, यानी ये ना ही तो स्वर होते हैं और ना ही व्यंजन होते हैं, ये अतिरिक्त व्यंजन होते हैं। इनका प्रयोग स्वर यानी किसी भी शब्द के बीच में या अंत में किया जाता है। इनका प्रयोग किसी भी शब्द के शुरू में नहीं होता, यानी इनसे कोई भी शब्द शुरू नहीं होता है। इनका प्रयोग या तो शब्द के बीच में होता है या शब्द के अंत में होता है। अब बच्चों हमने वर्णमाला कंप्लीट कर लिया है, यानी वर्णमाला हम पढ़ चुके हैं। आज हम इनका अभ्यास कार्य करेंगे, यानी वर्णमाला जो टॉपिक हमने पढ़ा है उनके क्वेश्चन आंसर करेंगे। अभ्यास कार्य में हम देखते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित शब्दों की ध्वनियाँ अलग-अलग करके लिखिए। निम्नलिखित शब्दों की ध्वनियाँ अलग-अलग करके लिखनी है। सबसे पहले है किताब। कै नंबर में किताब, क जोड़ ई जोड़ त जोड़ आ जोड़ ब जोड़ ए, जो कि हम सबसे पहले पढ़ चुके हैं। यानी ध्वनियों को, वर्णों को अलग-अलग करना मैंने आपको सिखाया था, यानी भाषा की ये सबसे छोटी इकाई होती है। इसके बाद देखते हैं हम ख। ख में है कमल। क जोड़ ए जोड़ मैं जोड़ ए जोड़ ल जोड़ ए, इससे बन गया कमल। इसके बाद आते हैं मटर। मैं जोड़ ए जोड़ ट जोड़ ए जोड़ र जोड़ ए, बन गया मटर। इसके बाद है हवन। है जोड़ अ जोड़ व जोड़ ए जोड़ न जोड़ ए, बन गया हवन।
इसके बाद है भवन। भ जोड़ अ जोड़ व जोड़ अ जोड़ न जोड़ ए, बन गया भवन। इसके बाद हमारा सेकंड क्वेश्चन है, दिए गए वर्णों में से स्वरों और व्यंजनों को चुनकर दिए गए स्थान पर लिखिए। स्वर और व्यंजन यहाँ लिखे हुए हैं, एक राउंड है यानी गोला है और गोले के अंदर स्वर और व्यंजन लिखे हुए हैं, मिलाकर लिखे हुए हैं। उनमें से हमें छांटकर स्वर के नीचे स्वर लिखने हैं और व्यंजन के नीचे व्यंजन लिखने हैं। इस राउंड के अंदर से हमने देखा है कि ए, उ, ओ, ए, ई ये हमारे स्वर हैं, व्यंजन में है क, च, ख, म, भ, ये हमारे व्यंजन हैं। अगला थर्ड क्वेश्चन है, वर्णों को सही क्रम में लिखकर शब्द बनाइए। ल, क, म, लकम यहाँ लिखा हुआ है, एक वर्ण है ल, एक वर्ण है क, एक है म। इनको व्यवस्थित क्रम में लिखना है, यानी इनको सही क्रम में लिखना है ताकि एक नया शब्द बने और उसका शब्द क्या होता है कि जिसका कोई ना कोई अर्थ निकलता हो। तो हम इसमें से लिखेंगे क, म, ल, यानी इन्हीं वर्णों में से छांट कर हमने व्यवस्थित क्रम में यानी सही क्रम में इनको लिखा है तो हमारा बना कमल। इसके बाद है म, र, ट, इससे हमने बनाया म, ट, र, मटर। अब है आगे ग नंबर में च, अ, क, न, ये चार वर्ण दिए हुए हैं, इनको हम सही क्रम में लिखेंगे तो बनेगा हमारा अ, च, क, न। फिर नीचे है घ नंबर में अ, ज, र, ग। अब इन चारों वर्णों को हम सही क्रम में लिखेंगे तो हमारा बनेगा अ, ज, ग, र, अजगर। आज हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो चुका है। अब जो अभ्यास कार्य यहाँ दिया हुआ है वह आपको अपनी फेयर नोटबुक में करना है और इसे बोल बोल कर लिखना है। धन्यवाद।